मित्रों, एक समाचार आया है गाज़ा पट्टी से कल का, और गाज़ा सिटी वहाँ पे एक शहर है, वहाँ पे कल ऐसी भगदड़ मची है कि सैकड़ों लोग वहाँ पे हताहत हो गए हैं। यानी या तो वहाँ पे लोग बड़ी संख्या में मारे गए, बड़ी संख्या में लोग वहाँ पे घायल हुए। और ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि वहाँ पे कई दिनों से खाना नहीं था और ये जैसे ही वहाँ पे पंद्रह ट्रक जो है वो राहत सामग्री के गाज़ा शहर के अंदर पहुँचे, वहाँ पे हज़ारों लोगों की भीड़ इकट्ठा हो गई और इतनी बड़ी भीड़ इकट्ठा हुई इस तरह से वहाँ पे खाने के लिए, आटे के लिए, अनाज के लिए छीना झपटी मची कि उस पूरी की पूरी छीना झपटी में दर्जनों लोग वहाँ पे मारे गए और सैकड़ों लोग वहाँ पे घायल हो गए। यहाँ तक कि इतनी बुरी तरीके से वहाँ पे लोग मारे गए कि जो ट्रक राहत सामग्री लेके आए थे उन ट्रकों के नीचे लोग कुचल गए। तो ये इस समय गाज़ा पट्टी के अंदर हो रहा है और ये कोई ऐसा नहीं कि पहला वाकया है। आप समझिए कि रब जब से रमज़ान शुरू हुए हैं और जब से रोज़ा वहाँ पे लोग रख रहे हैं, आप समझ लो कि वहाँ पे कई ऐसे बहुत सारे जो अरबी भाषा के अखबार हैं वो ये लिख रहे हैं कि लोगों के लिए रोज़ा रमज़ान इफ्तारी मुश्किल हो गई है। यानी इफ्तारी चूँकि तय होती है कि भाई इफ्तारी इतने टाइम पे करनी है, और अब सोचिए आप कि जब वहाँ पे कुछ खाने पीने के लिए नहीं है तो अपनी इफ्तारी के लिए वहाँ पे लोग अनाज के लिए जब लोग लाइन लगाते हैं तो वहाँ पे उस लाइनों में वहाँ भगदड़ मच जाती है। ये स्थिति वहाँ मची हुई है। और ये कोई ऐसा पहला वाक़या नहीं है, अभी कुछ दिनों पहले भी ऐसा वाक़या हुआ था 9 मार्च को, जहाँ पर कि जो पैराशूट से वहाँ पे एयर ड्रॉप्स करते हैं जब फूड के पैकेट्स, तो उन फूड के पैकेट्स जो है वो पैराशूट से एयर ड्रॉप्स करते हैं तो पैराशूट बंद हो गया, तो जो बड़े बड़े विशाल विशाल डिब्बे थे आ, कई कई टन के, वो आ करके वहाँ लोगों पर गिर गए और उसमें भी वहाँ बहुत सारे लोग मारे गए गाज़ा पट्टी के जो आम लोग थे। अभी कुछ दिन पहले एक और वहाँ घटना हुई थी और वो घटना भी रमज़ान के महीने में हुई, और वो घटना ये हुई कि इसराइल ने जो एक बहुत बड़ी वहाँ पे भीड़ इकट्ठी थी, वो राहत के लिए लोग आए हुए थे, लेकिन उस भीड़ पर इसराइल ने ये कह के हमले कर दिए कि साहब यहाँ पर जो है आतंकवादी हैं, और उसमें लगभग तेईस पच्चीस लोग जो है सीधे खुली फायरिंग में वहाँ पे मारे गए। तो आप ये समझ लीजिए कि कुल मिला की पूरी तरह से गाज़ा पट्टी, वही मैं वही कह रहा था, कहाँ हर घर में खाने को दाना था और कहाँ आज पूरे शहर में खाने को दाना नहीं है। और ये सब जो इसके लिए ज़िम्मेदार है वो गाज़ा के हमास के जो आतंकवादी हैं वो इसके लिए पूरी तरह से ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि उन्होंने अपने देश के भविष्य को बिना सोचे देश को एक युद्ध में झोंकने का फैसला लिया और उसकी कीमत उनको आज इस तरह से भुगतनी पड़ रही है। और ये जो हमास ने किया, इसकी कीमत सिर्फ गाज़ा पट्टी को भुगतनी नहीं पड़ रही है, इसकी कीमत सीरिया को भी भुगतनी पड़ रही है। मित्रों, सीरिया के अंदर इतना बड़ा हमला किया है शुक्रवार के दिन इजराइल ने कि ऐसा हमला बीते छः सात सालों में मैंने तो नहीं सुना कभी।
एक सिंगल स्ट्राइक में, यानी सिर्फ एक हमले में इजराइल ने 50 से ज़्यादा जो सीरिया के सैनिक थे, जो हिजबुल्लाह के सैनिक थे, उनको वहाँ पे मार दिया। और आप अगर जानते हो तो एक शहर है अलेप्पो, जो कि ऐतिहासिक शहर माना जाता है बहुत सीरिया का। तो इस अलेप्पो शहर में ये स्ट्राइक की थी इसराइल ने और इस स्ट्राइक में उसने हिजबुल्लाह का एक पूरा जो गोदाम था हथियारों का, उसको उसने उड़ाया था। लेकिन इस पूरे गोदाम के आसपास में जो लोग वहाँ पे तैनात थे और जो हिजबुल्लाह के लोग थे, उसमें लगभग 40 से 50 लोग कहे जा रहे हैं। कई अखबारों में बावन भी लिखा हुआ है, लेकिन कहा जा रहा है कि करीब 50 लोग जो है इस हमले में एक सिंगल स्ट्राइक में मारे गए हैं और हिजबुल्लाह का एक बहुत सीनियर कमांडर भी इस पूरी स्ट्राइक में जो है इजराइल ने मार दिया है। तो अब इस पर जब सवाल पूछा गया और बीबीसी वगैरह के रिपोर्टर्स ने सवाल पूछा इजराइल की आर्मी से कि भाई आपने हमला किया है, तो उन्होंने कहा कि हम किसी भी फॉरेन मीडिया की रिपोर्ट्स पर टिप्पणी नहीं करते, वहाँ पर जो हुआ हमें नहीं पता। इजराइल का साफ-साफ ये कहना है कि सीरिया का जो रूट है उस रूट को इस्तेमाल करके चूंकि ये लेबनान में लड़ने के सामान पहुंचाए जाते हैं, इसीलिए वहाँ पे सीरिया के अंदर वो हमले करता है और उसमें ज़रा भी वो हिचकता नहीं है। अब आप देखिए कि अभी हाल फिलहाल में उसने अभी दो दिन पहले लेबनान के अंदर शुक्रवार को ही एक और बहुत बड़ी स्ट्राइक की थी और यही स्ट्राइक भी उसने सोचिए कि जुमे के दिन ही की। लेबनान के जो बॉर्डर्स हैं साउथ लेबनान के, वहाँ पे उसने सात हिजबुल्लाह के कमांडर मार डाले थे। लेकिन अब इसके बाद लेबनान की तरफ से, हिजबुल्लाह की तरफ से संयुक्त राष्ट्र को बुलाया गया कि भाई आप जरा आकर के देख लीजिए कि यहाँ पे इजराइल ने क्या हालत कर रखी है। तो जो पीस कीपिंग मिशन था, यानी कि जो शांति समझौता कराने के लिए या जो शांति के लिए जो लोग आते हैं संयुक्त राष्ट्र से, आपको याद होगा मित्रों ना, अभी संयुक्त राष्ट्र के ही लोगों ने कहा था अरविंद केजरीवाल के ऊपर टिप्पणी की थी, लेकिन अब इस पर इनकी बोलने की हिम्मत नहीं है, इसराइल का खौफ ऐसा है। तो संयुक्त राष्ट्र के पीस कीपिंग मिशन के चार लोग वहां पे मौजूद थे, उसमें से एक ट्रांसलेटर भी था और जो वहां पे भी उस पर भी हमला कर दिया इजराइल ने पीस कीपिंग मिशन पे, और वहां पर भी जो है बड़ी संख्या में लोग घायल हुए हैं। वो चारों के चारों जो यूएन से आए थे, वो चारों के चारों वहां पे घायल हुए। तो अगर देखें तो एक तरफ तो इस तरह से पूरा का पूरा जो शहर है वो तबाह हुआ पड़ा है, इसके अलावा इसके बाद भी जो आसपास के इस्लामिक मुल्क हैं उनके अंदर इस समय बहुत दहशत बैठी हुई है। और दहशत इसलिए बैठी हुई है क्योंकि जो इजराइल है वो अभी अमेरिका से और ज़्यादा गोला बारूद और ज़्यादा हथियार मंगा रहा है। अब आप देखिए कि जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक लगभग वो ऐसे 1500 बम मंगा रहा है जो 2000 पाउंड के हैं। आप सोचिए 2000 पाउंड के बम जहां गिरेंगे वहां क्या हालात होंगे, वहां क्या होगा, सोचिए आप। तो इतने भारी भारी बम वो मंगा रहा है और अब 1500 बम और मंगा रहा है। इसके अलावा वो वॉर प्लेन्स मंगा रहा है, यानी कि वो जो अपनी सरहदों की, भाई उसका सीधा सा हिसाब किताब ये है कि एफ थर्टी फाइव उसके पास है, जिससे कि वो अपने इसराइल अपने आसमान की सुरक्षा करता है ताकि कोई घुसपैठ ना कर पाए। और जो बाकी उसके पास एफ सिक्सटीन है उनसे वो जा करके जो गाजा पट्टी वहाँ बमबारी करता है, वहाँ रात को किसी को सोने नहीं देता, वहाँ लगातार रात भर जो है लड़ाकू विमानों की आवाज़ें वहाँ पे आती रहती हैं। तो इस समय की जो स्थिति बनी हुई है गाज़ा पट्टी के अंदर, वो ये बनी हुई है कि ना वहाँ पे दिन का चैन है, ना वहाँ पे रोटी है खाने के लिए, ना वहाँ पे दाने हैं। रमज़ान का महीना चल रहा है, पूरी दुनिया के अंदर जो मुसलमान हैं वो इफ्तारी करते हैं, लेकिन जो गाज़ा पट्टी के मुसलमान हैं वो इफ्तारी नहीं करते क्योंकि इफ्तारी करने के लिए उनके पास अनाज ही नहीं है। और अगर इफ्तारी करने के लिए वो अनाज लेने के लिए जाते भी हैं तो वहाँ भगदड़ मच जाती है, कहीं फायरिंग हो जाती है। और अभी हाल फिलहाल जो घटना हुई है, उस घटना में तो बताया जा रहा है कि इतनी बड़ी संख्या में भीड़ आ गई थी कि उसको भीड़ को हिलाने के लिए, तितर बितर करने के लिए वहाँ पे फायरिंग कर दी गई और फायरिंग जैसे ही वहाँ पे की गई वैसे ही वहाँ पे एक बहुत बड़ी भगदड़ मची और उस भगदड़ में लोग ट्रक के नीचे कुचल के आ गए, जो मैंने आपको पूरी घटना बताई अभी। लेकिन <clears throat> सिर्फ यही नहीं कि सिर्फ एक यही घटना है। मित्रों मैं आपको बताऊं, अफ्रीका के अंदर भी आ, मैं बताऊं यमन, माफ़ कीजिएगा, यमन के अंदर, यमन के अंदर भी अभी हाल फिलहाल में मेरे ख्याल से पिछले साल की बात है कि एक बहुत बड़ा हादसा हुआ था। वो हादसा भी रमज़ान के महीने में ही हुआ था और वहाँ पे भी चूंकि यमन की आप देखिए, यमन की हालत कितनी ख़राब हुई पड़ी है, बहुत ख़राब हालत यमन की भी है क्योंकि वहाँ पर युद्ध चल रहा है। अब यमन के अंदर भी ऐसे ही हुआ था कि रमज़ान में ईद के पहले वहाँ पे बड़ी संख्या में लोगों को खाने पीने का सामान बांटने की योजना थी, लेकिन वो देश भी इतना भूखा नंगा है कि वहाँ पे बहुत बड़ी संख्या में लोग जुट गए और इसके बाद वहाँ पे इतनी बड़ी संख्या में लोग जुट गए कि जो आयोजक थे उनको जान बचाने के लाले पड़ गए। उन्होंने वहाँ पे गन चलाई और जैसे ही गन चलाई वैसे ही वहाँ भगदड़ मची और वैसे ही भगदड़ मची, वहाँ पे 200 लोग जो है लगभग मारे गए थे। ये यमन की हालत मैंने बताई आपको। तो आप सोचिए कि आखिर इफ्तार में भी, इफ्तार के लिए भी गाज़ा पट्टी के अंदर भगदड़ मच रही है और उस भगदड़ों में वहाँ पे सैकड़ों लोग मारे जा रहे हैं। तो ये हालत इस समय है और ये हालत मैंने वही कही कि कहाँ तो चरागा मयस्सर था हर एक घर के लिए, कहाँ तो तय था चरागा हर एक घर के लिए, कहाँ चराग मयस्सर नहीं पूरे शहर के लिए। तो पूरे शहर की जो बर्बादी हुई है, इस पूरी बर्बादी के लिए जो जिम्मेदार है वो हमास है। और हमास ने ना ये, अगर ये युद्ध शुरू ना हुआ होता तो आज गाज़ा पट्टी के लोगों की हालत ये ना होती। तो मित्रों कैसा लगा वीडियो? वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, इस वीडियो पर अपनी टिप्पणी कीजिएगा। नमस्कार, भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम, हर हर महादेव, धन्यवाद।